निमस्कार दोस्तों जै मातादी दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चेनल पर दोस्तों धनूरासे वालो दोस्तों केसे हैं आप सभी लोग उम्मित करता हूँ और रासा करता हूँ कि आप सभी लोग बगवान चन देप की किरपासे अप आप शभी लोगों बहुत अच्छ होंगे बहुत खोस होंगे और बहुत हैपी होंगे दोस्तों आप शभी को बता दें दोस्तों अब आने वाले अगले तीन दिनों के भीतर आप सभी के जिवन काल में लेकर आ रहे हैं एक बहुत बड़ा जबरदस्त परिवर्तन जी दोस्त अब आपके कुंडली के उचितम भाव में न्याय के देवता भगवान शनिदेव जी बिरजबान हो चुके हैं जिस कारण से आपके जिन्दगी में अब इन तीन दुनों के भीतर आखों के सामने ऐसा बदलाव होंगे जिन्हें देख कर आपके तो बिल्कुल ही हो से और जैंगे जी दोस्तों और दोस्तों आप सभी को बता दोस्तों अगर आपके जिवन काल में जो भी लोग आपके दुसमन तत्व बने हुई हैं दोस्तों जो लोग आपके बारे में हमेशा बुराए करते रहते हैं आपको हमेशा बुरा भला कहते रहते हैं और आपको हमेशा किसन के शिपरकार की परिशानी पहुचाते रहते हैं तो दोस्तों अब आप लोगों को चिंता करने की बिल्कुल भी आउशकता नहीं है क्यों दोस्तों अब मगबान शन्देव जी इन तीन दनों के बीतर आपके दुसमन को मौत के सेज पर सुलाने वाले हैं जो दोस्तों और दोस्तों उनके साथ जो होने वाला है उसे देखकर आपके भी रोंगटे खड़े हो चाएंगे दोस्तों एक परकार से यूँ के हैं दोस्तों अब आपके दुस्मनों का नाम निसान हमेशा हमेशा के लिए मिटने वाले हैं कि दोस्तों आपके दुस्मन के पापों का घाड़ा अब भर चुका है अब दोस्तों नयाय के देवता भगवांट संदीर जी उनको ऐसे सजा देने वाले हैं कि दोस्तों देखने वालों का वे रूप काप उठेंगे जो दोस्तों और जहां आपके दुस्मनों को सजा मिलने वाले हैं जहां उनके साथ के सिपरकार के कुछ बुरा होने वाले हैं तो वहीं आप लोगों को बड़े-बड़े खुसकबरी भी प्राप्त होने वाले हैं और इस खुसकबरी को सुनकर आप और आपका पूरा परिवारियास में काफी खुस भी दिखाई दे सकते हैं जो दोस्तों तो आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है और बहुत ही मैधपूल वीडियो रहने वाले हैं क्यों दोस्तों आज की इस वीडियो का निर्मान ग्रहों के संपून विसलेशन और पंचांग के एक एक गन्ना करने के बाद विशेस्तोर पर आप सभी जातों के लिए बनाए गई हैं तो आपसे निोधन करता हूं कि आज की इस वीडियो को आप लोग बिल्कुल भी भूल से मिस ना किजीगा क्यों दोस्तों ऐसा वीडियो बार बार नहीं बनता है जो दोस्तों तो आये दोस्तों कि जान लेती हैं कि आने वाले इन तीन दिनों के भीतर भगवान संदेव जी आप लोगों को कौन कौन शी बड़ी खुसकबरी देने वाली हैं आपके पिछले समय के कौन से अच्छे कर्मों का पल आपको यश्मी प्राप्त होने वाले हैं और शाथ आपके जिन्दगी में क्या बढ़ी परिवर्टन लेकर आ रहे हैं कौन-कौन से खास बदला भी इन तीन दनों के भीतर आपको दिखाये देने वाले हैं और इन तीन दन किस समयोदी में आप लोगों को किन किन चेतरों से लाप की प्राप्ते भी होने वाली हैं और दोस्तों शाथ इन तीम दोनों के वितर आपका बेने स्वेपार केशा रहने वाला है आपके नोकुरी केसे रहेंगे, आपको सवास के से रहेंगे, प्रेम समन के से रहेंगे, आर्तिक एस्तिक के से रहेंगे, गर्परवार का महुल के सा रहने बाले हैं दोस्तों हम आपको हरे जानकारियां पूरी सटी और पूरी सच बतांगा तो आज की इस बीडियो को आप बिल्कुल भी मिश ना किजी बताई दोस्तों बात करते हैं ये बीडियो की शुरुवात करते हैं दोस्तों से पहले मगवान शंदेव के सभी सच्ची और प्यारे भक्त इस बीडियो कभी कभी अपने प्यारे हांतों से एक प्यारा सलग जरू करें शाति कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से और सर्दा भाव से जय शंदेव महरा जरू लिखें आपकी सारी की सारी मुनकमनाय जल्दी ही पूल हो चाएंगी तो आज दोस्तों बात करते हैं बड़के सुरुवात करते हैं दोस्तों आने वाले अगले तीन दुनों का समय आप लोगों के लिए बहुत ही खास और बहुत ही शंदार समय रहने वाले हैं क्योंकि दोस्तों इन तीन दुनों के भीतर आपके कुंडली के उचितम भाव में नयाय की देवता और करमों के फाल दाता भगवान संदेव जी बिरजमान हो चकी हैं जिस कारण से आप लोगों को उस मेहनत का फल मिलने वाले हैं दोस्तों जो मेहनत आपने पिजली समय अंतराल में दुख तकलिपों को जील कर आपने जो किये थी आपने जो परिश्रम जील कर जो आपने मेहनत किये थी दोस्तों उसी मेहनत का फल आप लोगों को इन तीन दुनों के भीतर प्राप्त होने वाले हैं उट साथ एगर आपकी जो अंकार में किसी परकार के शमयस्याओं से आप गिरे हुए हैं, आपका पीछा वा समय साय नहीं छोड़रे हैं, ओध दोस्तों आप इनके लिए काफी परिसान भी हो चोके हैं, तो दोस्तों उन सारी शमयस्याओं से आप लोगों को इन तीन दुनों के भीतर बड़ी ही असानिसे आप उशे प्राप्त भी कर लेंगे जिनसे मन यहाश्य का खुश और काफी परीशन में दिखाई दें सकते हैं दोस्तों यहाश्य आपको तकी काफी अच्छी मदद भी भी विलेंगे जिसकारण से आप यहाश्य में आए में यहाश्य ब्रॉत् गश्ष में किसी छेत्र में आठके पड़े हुए थे दोस्तों आबी कारें इन तीन दनों के भीतर आजनव से पूरे होंगे जिनने कर आपके तो बिल्कुल ही हो सुर जांगी और आपने कभी सपने में नहीं सोचा होगा ओ दोस्तों जो लो सीचा के छेतर में जूड़े हुए हैं दोस्तों लोगों को यह समें धनलाप की अच्छे उसर विप्राप्त हो सकते हैं जिन से वे लोग यह समें कापी अच्छे यह समें केस gauge से आपके बड़ी डील भी हो सकती हैं जिन से आपके 8 आपके प्राप्ति होंगी और जिनसे आपका आर्थिक पक्ष भी यह समें मधबूत भी हो सकता है और साथ यह समें घर में परिवजनओं के साथ शमे आनंद पुर्वक वितायन तो आपके लियए विवेतर हैं और आपके परिवार के लिए अच्छा रहेंगी और साम के समया आपके घर में सुवादिष्ट बोजन का आप आनन्द भी लेंगे और दोस्ते रासे के जो लोग और विवाजते हैं जिनका विवा होने का योग हो गया है लेगे दोस्तों उनका विवार भी तक नहीं होआ है तो दोस्तों इन 3 दून के विव तर उन लोगों को विवाज का परोश्ता भी आ सकते हं और हो सकता है कि प्रोश्ता आपका स्भार भी कर लेए और साते सारी यहसे को लेंगे रेंगे और आप यसमे लबमेंड के साथ के से भी लोंग ड्राइब पर जा सकते हैं जिन से आपके रिस्ते में यसमे काफी अच्छी नजदिकियां भी बढ़ेंगी और भी आपसे यसमे काफी खुश भी दिखाई दे सकते हैं और दोस्तों अगर आप यसमे इन तीन दुनों के भीतर सुर्देव को जल अर्पित करते हैं तो आपके धन में काफी अच्छी बढ़तरी होंगी और आपके जिन्दगी की हरे शमेसाओं से भी आप लोगों को हमेशा मेसा के लिए मुक्ति मिलेंगी और यसमे पूरपटी से जोड़े लेंदन भी आपके पूरे होंगे और आप लोगों को इन छेतर मियसमे काफी अच्छी बढ़तरी भी देखने को मिलेंगे और दोस्ति यास में श्वास्त को लेकर आपका पीज़ा सतग रहें नहीं तो दोस्तों आपकी एक छोटी से लपरवाही के करन आप लोगों को बाद में बहुत पस्ताना भी पढ़ सकते हैं और यास में आपके से भी व्यक्ति के साथ बोधिक चर्चया प्रवाद विवाद बिर्कुल भी ना करें नहीं तो बाद में आपको ही परिशानी हो सकती हैं तो आप यास में इस बात को जरत्यान में जरूर रखना